नमस्ते दोस्तों, नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ आप सबको। आज मैं एक healthy cake recipe लेके आई हूँ, जिसमें मैंने ना तो maida का यूज़ किया है और ना ही मैंने sugar का यूज़ किया है, ना ही इसमें अंडा डालेंगे। इस साल को हेल्दी रूप से शुरू करते हैं, हेल्दी खाएँगे, स्वस्थ रहेंगे और खुश रहेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को मिठास देने के लिए हम यहाँ पर खजूर का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैं गिन कर पच्चीस खजूर यहाँ पर ले रही हूँ। अगर आपके पास बड़े खजूर हो थोड़ा कम भी ले सकते हैं, छोटे खजूर हो तो थोड़ा बहुत ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम इन खजूरों से बीज अलग करेंगे। आप चाहे तो मार्केट में बिना बीज वाले भी खजूर मिलते हैं, वो भी आप ले सकते हैं। जो मैंने जो खजूर लिया है थोड़ी सी सॉफ्ट है, वो हाथ से ही आसानी से बीज अलग हो रही है। अगर आपके पास थोड़ा हार्ड खजूर है तो उसे आप चाकू की हेल्प से भी बीज अलग कर सकते हैं। अब हम इन खजूरों को दूध में सोक करेंगे, तो जिसके लिए मैंने यहाँ पर हाफ कप दूध लिया है। दूध हल्का गुनगुना रखें जिससे कि आपकी खजूर है जो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। इन खजूरों को हमें 20 मिनट के लिए सोक कर कर रखना है। खजूर को सोक करते हुए 20 मिनट हो गए हैं, तो आज हम कढ़ाई में अपने cake को बेक करेंगे। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे और इस कढ़ाई में हम नमक डालेंगे। नमक का कलर हल्का सा चेंज लग रहा होगा क्योंकि इस नमक में मैंने कई बार बेकिंग की है। नमक को हम अच्छे से फैला लेंगे और हम मीडियम फ्लेम पर इसे 10 मिनट के लिए प्रीहीट करने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारी जो कढ़ाई है प्रीहीट हो रही है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। अब हम इसे cake मोल्ड को अच्छे से तेल डालकर सभी तरफ से ग्रीस कर लेंगे। अब इस हम cake मोल्ड को साइड में रख देते हैं और हम cake के मिक्सचर को तैयार कर लेते हैं। खजूर अच्छे से सोख हो गई है, तब हम एक मिक्सी का जार लेंगे जिसमें हम खजूर डालेंगे और इसका एक अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना के हम तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं खजूर पिस जाने के बाद इस तरह का पेस्ट बन के तैयार हुआ है। अब हम cake का बैटर बनाएंगे, तो जिसके लिए हम एक यहाँ पर मिक्सिंग बाउल लिए हैं। तो इसमें हम जो खजूर का पेस्ट बना के तैयार किए थे वो इसमें हम डाल लेंगे। इस बाउल में अभी हम जितना भी लिक्विड इंग्रेडिएंट्स है वो डालेंगे। तो फिर से हम यहाँ पर दूध डाल रहे हैं, तो एक कप दूध का यूज करेंगे। यहाँ पर जो दूध लेंगे वो रूम टेम्परेचर पर होगा और हम दूध और खजूर के पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम एक चौथाई कप रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो मेल्टेड बटर का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें कुछ बूंदे वेनिला एसेंस का डालेंगे। फिर से हम इस सारे लिक्विड को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब बारी आती है इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने की। तो यहाँ पर मैं आटे का यूज कर रही हूँ, तो डेढ़ कप आटा इसमें मैं डाल लूँगी। अब इसमें बारी आती है बेकिंग सोडा की। तो यहाँ पर मैं बेकिंग सोडा का यूज एक चौथाई चम्मच का हाफ की हूँ और इसमें हम डेढ़ चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे।
अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसे फेंटने की ज़रूरत नहीं है, बस सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमारा जो cake का बैटर है देख सकते हैं पूरी तरह से तैयार है। अगर आपको लगे कि अगर आपका बैटर थोड़ा थिक है तो थोड़ा बहुत एक से दो चम्मच आप इसमें दूध ऐड कर सकते हैं। अगर सही मेज़रमेंट हो तो दूध एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम cake टिन में अपने cake के मिक्सचर को डाल देंगे। cake मोल्ड को हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का टैप कर देंगे जिससे कि cake के बैटर में थोड़ा सा एयर बबल हो और निकल जाए। यहाँ पर कढ़ाई प्रीहीट हो चुकी है तो एक स्टैंड रख कर इसमें हम cake मोल्ड को रख देंगे और इसका ढक्कन लगाकर इसे हम लो फ्लेम पर तकरीबन 40 से 45 मिनट के लिए बेक करेंगे। लेकिन इस cake को बेक होने में टोटल 55 मिनट लगे क्योंकि मैं 45 मिनट में चेक की थी तो ये cake थोड़ी सी कच्ची थी। तो 10 मिनट के लिए मैंने इसे फिर से बेक किया। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो मेरा जो चाकू है वह अच्छे से साफ़ निकल गया है। तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे cake मोल्ड को और इसे हम थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। cake ठंडा हो चुका है तो इसे मैं अब आपको काट के दिखाती हूँ कि कितना अच्छे से हमारा cake बना है। लेकिन इतने में ही मेरा बेटा दर्श आ गया है तो जब भी किसी का बर्थडे हो या कुछ भी हो, जब भी cake आए तो काटना उसी को होता है। तो वो बोल रहा था मैं cake काटूँगा, तो मैं च, मैं बोली चलो आ जाओ तुम ही cake काट लो। तो सबसे पहले हम cake टीन को सभी तरफ से जो किनारे हैं उसे मैं अच्छे से चाकू की हेल्प से छुड़ा लूँगी। देख सकते हैं cake कितना फुला हुआ बन के तैयार हुआ है। तो मैं इस cake को काट के दिखाती हूँ कि अंदर से कितनी स्पॉन्जी हमारी cake बन के तैयार हुई है। मैं दर्श से जब भी cake कटाती हूँ उसे हैप्पी बर्थडे मैं बोलती हूँ, वो बहुत ही खुश होता है। देख सकते हैं हमारा जो cake है कितने अच्छे से फूला है, बिल्कुल स्पॉन्ज की तरह हमारा cake बन के तैयार हुआ है। आप इसे कह नहीं सकते हैं कि आप इसे घर पे बनाए हैं, बिल्कुल बेकरी जैसी स्पॉन्ज इसमें बन के तैयार हुई है। इस healthy cake को घर पे ज़रूर बनाइए। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक और इस चैनल पर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा।